प्यारे दर्श को मैं फिर आपके साथ रमा जोशी, जोची, रेकी हीलर, वास्तु कलसंट एंट अंक शास्री और और आरेडर ओम नमा शिवाय हरकर महादेव आज मैं राहू केतु के बारे में इतनी इंटरस्टिंग इतनी इंपोर्टन बात बताने जा रही हूँ मेरी गरेंटिया आपने किसी भी वीडियो में ये बात नहीं देखी होगी और आपको बिल्कुल डिटेल में एक दम पता चल जाएगा है राहू केतु क्या राहू केतु के बारे में ये तो आप समझते हैं मेरे बहुत सारे वीडियो है कि इनका कोई भॉतिक अस्तत्व नहीं है इनका कोई स्वरोब नहीं है ये चाया मात रहें ये उर्जा मात रहें ये दिखती नहीं है लेकिन इनका effect हम पे बहुत ज़ादा यह कहोके सबसे ज़ादा इनीका effect होता है अब हम समझते हैं एक दम डीटेल में सबसे चोटी उर्जा के थो सबसे चोटी उर्जा कॉन सी है इस दुनिया के एटम हमारे धर में क्या का जाता है कंड कंड में बगवान बगवान मतलब उर्जा हर कंड में स्रिष्टी के उर्जा है चोटे से छोटे कंड में उड़ जाए एक सबसे छोटा कंड होता है एक सबसे छोटा कंड होता है एक सबसे छोटा कंड होता है इस प्रमान का जो भी हम सबसे छोटा कंड लेते हैं जो भी हम साइस में बढ़ते हैं हमने पढ़ा है वो है एक जिसके अंदर तीन उड़ जाए ह आपको उसे देखने के लिए माइक्रोस्कोप का यूज करना पड़ेगा अब देखे केतु क्या होता है केतु वो उर्जा है वाइरस, बैक्टिरिया, उत्मी, छोटी उर्जा बीज, ये सब केतु है वो चीजें जो हमें नहीं देखती है बहुत चोटी होती है लेकिन उनका अस्तित्व होता है हम अपनी खुली आखों से उनको नहीं देख सकते है लेकिन उनका अस्तित्व होता है उनका छूटा सा इतना छोटा रूप होता है जो कि हमें नहीं देखता है वो होता है केतु एटम जो कि एक सबसे छोटा कण है जो कि उसका भौतिक स्वरूप है वो स्वरूप जो कि हमें खुली आखों से नंगी आखों से नहीं दिखता जो हमें कैसे दिखता है माइक्रोस्कोप में वो केतू है और जो उसके आस पास से उड़ जाएं आ रही है ना दिखने वाली सबसे छोटी उर्जा जिसको वाइरस कहें बैक्टीरिया कहें कुछ भी कहें समझने के लिए सबसे छोटा कण कौन सा है एटम है एटम जो कि हमें दिखता नहीं है वो जो उसका अस्तित्व है जो उसका स्वरूप है वो है केतू जो अपने आप में है और जो उसके आसपास ऊड़ जाए वो रागू है बस इतना ही हमें समझना है हमारे आसपास जितनी भी ऊड़ जाए सब रागू है और जो चीजों के अंदर सबसे छोटा कण है जो हमें दिखता नहीं हम बात अपने बहुत एक सरूप की दिखने वाली चीजों की नहीं कर रहे हम उन चीजों की बाते कर रहे हैं जो हमें नहीं दिखती है जो हमें माइक्रोसकोप से दिखती है जो साइंटिस्ट को बता होती है वो केतू है हो गया ना सब कुछ आसान समझना जो चीजें दिखनी है भाउतिक रूप में वो उससे जुड़ी भी नहीं है रागु केतू हमें दिखते हैं नहीं है लेकिन यहीं चीजें हम पे सबसे भी भी है तो इनका अस्तित ना होते वे भी हमारे उपर बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है या काओ कि सबसे ज़्यादा यहीं हमारे उपर इफेक्ट करता है इतना डिटेल में आपको राओ केतू के बारे में बता दिया है मुझे नहीं लगता और कोई बता सकता है दीक अगर आप अपने कुल्ली दिखाना चाहते हैं तो मेरा नमर इसमें दियावा है आप मुझे संपर कर सकते हैं मुझे वाट्सअप कर सकते हैं ओम नमाशिवाई खरकर महादेव